देखो दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे Zimbabwe vs Oman के बीच होने वाले आईसीसी वर्ल्ड कप क्वालिफायर के मैच की Dream11 Team और Dream11 Prediction के बारे में। और देखो दोस्तों, ये वाला मैच खेला जाएगा Queens Sports Club Bulawayo के ग्राउंड के ऊपर 29 जून को दोपहर को बारह बज के तीस मिनट पे मैच स्टार्ट होगा। सबसे पहली बात, आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि इस वीडियो में हम Zimbabwe और Oman के हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड भी देखेंगे और साथ ही स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम भी बनाने वाले हैं। वहीं देखो दोस्तों, अभी तक अगर आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको कुछ ऐसा लिंक मिलेगा टेलीग्राम का, वो लिंक पे क्लिक करके टेलीग्राम चैनल याद से ज्वाइन कर लीजिएगा क्योंकि टॉस होने के बाद अगर कोई भी अपडेट आएगी ना, वो आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो दोस्तों वीडियो की स्टार्टिंग कर लेते हो। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Zimbabwe का अब तक क्या परफॉर्मेंस देखने को मिला है आईसीसी वर्ल्ड कप क्वालिफायर के मैचेस के अंदर। देखो यार, Zimbabwe की टीम ने चार मैच खेले हैं अब तक और चारों के चारों मैच जीते हैं। Zimbabwe ने अपना पहला मैच खेला था नेपाल के खिलाफ, Zimbabwe की टीम आठ विकेट से मैच जीत गई थी। उस मैच में अगर हम Zimbabwe की तरफ से बात करें तो क्रैग इरवाइन जो कि इनके कप्तान, उन्होंने 121 रन बनाए, Sean Williams ने 102 रन बनाए, उसके बाद रिचर्ड इंगारवा को चार विकेट मिले और टेंडाई चटारा को एक विकेट मिला। दूसरा मैच Zimbabwe ने खेला नीदरलैंड के खिलाफ, वो वाला मैच Zimbabwe की टीम छह विकेट से जीत गई। उस मैच में अगर हम Zimbabwe की तरफ से बात करें तो क्रैग इरवाइन ने 50 रन बनाए, Sean Williams ने इक्यानवे रन बनाए, रिचर्ड इंगारवा को दो विकेट मिला, Sikandar Raza ने चार विकेट लिए और 102 रन बनाए। तीसरा मैच Zimbabwe ने वेस्टइंडीज के खिलाफ खेला, Zimbabwe की टीम 35 रनों से मैच जीत गई। उस मैच में Zimbabwe की तरफ से अगर हम बात करें तो एक बार फिर से क्रैग इरवाइन ने सैंतालीस रन, Sean Williams ने 23 रन, रिचर्ड इंगारवा को दो विकेट, Sikandar Raza ने अड़सठ रन बनाए, दो विकेट लिए, टेंडाई चटारा को तीन विकेट मिले और Blessing Muzarabani को दो विकेट मिले। और Zimbabwe ने अपना चौथा मैच खेला था यूएसए के खिलाफ, वो मैच Zimbabwe की टीम 304 रन से जीत गई थी। उस मैच में अगर हम Zimbabwe की तरफ से बात करें तो एक बार फिर से Sean Williams ने एक सौ चौहत्तर रन, उसके बाद जॉयलॉर्ड गम्बाई, इस प्लेयर के बारे में मैंने आपको ये जो वीडियो बनाई थी ना यूएसए Zimbabwe वाली, उसके अंदर ही बताया था कि डिफरेंशियल प्लेयर है। इस प्लेयर ने अठहत्तर रन बनाए थे, विकेट कीपर इनका ओपनिंग बैट्समैन है। उसके बाद रिचर्ड इंगारवा को दो विकेट मिले, Sikandar Raza ने 48 रन बनाए, दो विकेट लिए, रेयान बुल ने सैंतालीस रन बनाए, एक विकेट लिया और ब्राड इवांस को दो विकेट मिले। हालांकि जो लास्ट वाला मैच था ना, इस मैच में Zimbabwe की टीम ने अपनी Playing11 के अंदर चेंज किए थे, इसी वजह से ब्रैड इवन आपको यहाँ पे देखने को मिले थे। अगर हम देखो दोस्तों तीनों मैचों की बात करें ना, तो Sean Williams, Richard Ngarava, Craig Ervine, Tendai Chatara और Sikandar Raza, ये जो पांच प्लेयर है, ये पांच प्लेयर ऑलमोस्ट हर एक मैच के अंदर परफॉर्मेंस देते हुए आ रहे हैं।
उसके बाद एक मैच में परफॉर्मेंस दी है Blessing Muzarabani ने, काफी अच्छा बॉलर है, और एक मैच में परफॉर्मेंस दी है जोएल गम्बाई ने, ये इनका विकेट कीपर टॉप ऑर्डर का batsman है। हालांकि देखो दोस्तों एक प्लेयर और है इनकी तरफ से जो ग्रैंड लीग का डिफरेंशियल रह सकता है, उसका नाम है रेयान बुल। ये डिफरेंशियल इसलिए रह सकता है क्योंकि ये वाला जो मैच है ना, ये मैच खेला जाएगा Queens Sports Club Bulawayo के ग्राउंड के ऊपर, और इस ग्राउंड के ऊपर right arm leg break spinner ने बहुत ज्यादा विकेट निकाले हैं। चाहे आप हसरंगा को ले लो या अगर हम स्कॉटलैंड की तरफ से बात करें तो क्रिस ग्रीव ने भी लास्ट मैच में कमाल की बॉलिंग की थी। तो यहाँ पे रेयान बुल है वो लेग ब्रेक स्पिनर है, तो एक ये डिफरेंशियल रह सकता है। बाकी यहाँ पे Craig Ervine, Sean Williams, Richard Ngarava, Tendai Chatara, Sikandar Raza, ये पांच बिल्कुल सेफ ऑप्शन है इनकी तरफ से। अब देखो दोस्तों अगर हम Oman की तरफ से बात करें तो इस साल आईसीसी वर्ल्ड कप क्वालिफायर के अंदर Oman की टीम ने भी चार मैच खेले हैं, जिनमें से स्टार्टिंग के दो मैच जीते हैं और बाकी दो मैच हारे। Oman ने अपना पहला मैच खेला था आयरलैंड के खिलाफ, Oman की टीम पांच विकेट से जीत गई। उस मैच में अगर हम बात करें Oman की तरफ से तो बिलाल खान को दो विकेट मिले, फयाज भट्ट को दो विकेट मिले, आकिब इलियास ने बावन रन बनाए, जेसान मसूद ने बावन रन बनाए, एक विकेट लिया, मोहम्मद नदीम ने छियालीस रन बनाए और अयान खान ने इक्कीस रन बनाए और एक विकेट लिया। Oman ने अपना दूसरा मैच खेला था यूएई के खिलाफ, वो मैच Oman की टीम पांच विकेट से जीत गई थी। उस मैच में अगर हम Oman की तरफ से बात करें तो एक बार फिर से बिलाल खान को दो विकेट, फयाज भट्ट को दो विकेट, अयान खान ने एक विकेट लिया, इकतालीस रन बनाए, जे ओडेरा जो कि इनके right arm off break spinner है उनको तीन विकेट मिले, आकिब इलियास ने तिरपन रन बनाए और शोएब खान ने बावन रन और मोहम्मद नदीम ने पचास रन बनाए। वहीं Oman ने अपना तीसरा मैच खेला था श्रीलंका के खिलाफ, वो मैच Oman की टीम दस विकेट से हार गई थी और उस मैच में मात्र एक अयान खान ऐसे प्लेयर थे Oman की तरफ से जिन्होंने इकतालीस रन बनाए। चौथा मैच Oman ने स्कॉटलैंड के खिलाफ खेला, Oman की टीम छिहत्तर रनों से मैच हार गई। उस मैच में अगर हम Oman की तरफ से बात करें तो बिलाल खान को पांच विकेट, फयाज भट्ट को दो विकेट। उसके बाद अगर हम बात करें तो अयान खान ने तीस रन बनाए, शोएब खान ने छत्तीस रन और नसीम खुशी जो इनके विकेट कीपर है उन्होंने उनसठ रन बनाए। अगर देखो दोस्तों हम बात करें ना Oman की तरफ से तो बिलाल खान, फयाज भट्ट दोनों का अच्छा परफॉर्मेंस है। उसके बाद आकिब इलियास, जशान मसूद, उसके बाद अयान खान का अच्छा परफॉर्मेंस है, यानी इन पांच प्लेयरों का परफॉर्मेंस अच्छा है। उसके बाद कुछ मैचों में मोहम्मद नदीम ने परफॉर्म किया है और एक दो मैचों में जय ओडेड्रा ने परफॉर्म किया जो कि इनके राइट आर्म ओवर एक स्पिनर है। अब देखो दोस्तों एक चीज और बता देता हूं आपको, यहाँ पे जो चार मैच खेले ना, उन चार में से तीन मैचों के अंदर Oman की टीम ने पहले बॉलिंग की है और उन्हीं तीन मैचों के अंदर बिलाल खान, फयाज भट्ट ने विकेट निकाले हैं। एक मैच श्रीलंका के खिलाफ खेला गया था, उस मैच में Oman की टीम ने पहले बैटिंग की थी और Oman की तरफ से बिलाल खान और फयाज भट्ट दोनों फ्लॉप हो गए। तो ऐसे में आपको ग्रैंड लीग की टीम बनाने का एक आइडिया तो मिल सकता है, अगर Oman पहले बैटिंग करे उस केस के अंदर इनका एक बॉलर फ्लॉप भी हो सकता है।
बाकी देखो दोस्तों, ये इनका रिसेंट रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है, जिसमें एक बार फिर से बता दूं, बिलाल खान, फयाज भट्ट, आकिब इलियास, जिशान मसूद, अयान खान का रिकॉर्ड अच्छा है। कुछ मैचों में मोहम्मद नदीम ने भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस दी है। अब देखो दोस्तों, आपको बता दूं यहाँ पे Zimbabwe और Oman के बीच वैसे कोई हेड टू हेड मैच नहीं खेला गया, यानी आपस में कोई मैच नहीं खेला गया। लेकिन एक बात बता दूं, अभी जो ICC world cup qualifier start हुए थे ना, उससे पहले इनके वार्म अप मैच हुए थे। उसमें एक वार्म अप मैच इन दोनों टीमों ने खेला था। उस मैच में Zimbabwe की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए तीन सौ सड़सठ रन बनाए थे छह विकेट पे, और Oman तीन सौ उनतालीस रन बना के ऑल आउट हो गई थी और अट्ठाईस रनों से मैच Zimbabwe जीत गया। उस मैच में Zimbabwe की तरफ से अगर हम बात करें तो वैसले मदवीरे ने चौवालीस रन बनाए, एक विकेट लिया। Sean Williams ने चौंसठ रन बनाए, Sikandar Raza ने एक सौ नौ रन बनाए, तीन विकेट लिए, रयान बुल ने पैंसठ रन बनाए, ब्राड इवान को तीन विकेट मिले और रिचर्ड इंगारवा को एक विकेट मिला। वहीं उस मैच में Oman की तरफ से अगर हम बात करें तो आकिब इलियास ने एक सौ तेरह रन बनाए, जिशान मसूद ने सैंतीस रन बनाए, अयान खान ने बानवे रन बनाए, एक विकेट लिया, फैजान भट्ट को दो विकेट मिले और बिलाल खान को दो विकेट मिले। ये कुछ परफॉर्मेंस देखने को मिला था एक वार्म अप मैच के अंदर, जिसमें सिंपल सी बात है, प्लेयर तो वही है, लेकिन ग्रैंड लीग के अंदर कोई बंदा रिस्क ले तो Sikandar Raza तो यूनिवर्सल कैप्टन है हमारा, लेकिन वाइस कैप्टन यहाँ पे आकिब इलियास या फिर यहाँ पे अयान खान में से किसी को ट्राई किया जा सकता है अगर कोई बंदा रिस्क ले। एक चीज और, इस मैच में भी Oman की टीम ने पहले बॉलिंग की थी, तभी आप देख सकते हो बिलाल खान और फयाज भट्ट ने दो दो विकेट निकाले थे। लेकिन ये वाला मैच भी याद रखिएगा श्रीलंका के खिलाफ, जिसमें Oman ने पहले बैटिंग की थी और इस मैच में ये दोनों बॉलर फ्लॉप भी हो गए थे। तो ये कुछ हमें सिनेरियो देखने को मिला है Oman की तरफ से। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं Zimbabwe की क्या Playing11 देखने को मिल सकती है। देखो दोस्तों, Zimbabwe की तरफ से जोलोड गम्बाई के साथ क्रैग इरवाइन ओपनिंग करने आने चाहिए। अगर क्रैग इरवाइन बाई चांस फिर से ना खेले उस केस में इनोसेंट काइया ओपनिंग करने आएंगे। उसके बाद Wessly Madhevere, Sean Williams, Sikandar Raza, Ryan Burl तक बैटिंग है। बॉलिंग की बात करें तो Blessing Muzarabani, Tendai Chatara, Richard Ngarava, Wellington Masakadza, चार बॉलर ये, पांचवा बॉलर Sikandar Raza और उसके बाद Sean Williams और रियान बुल भी कभी कभार बॉलिंग कर लेते हैं। एक चेंज और हो सकता है, हो सकता है Blessing Muzarabani और वेलिंगटन मसाकाज़दा में से किसी एक को बाहर बैठा के ब्राड इवांस को मौका दे दे, क्योंकि ब्राड इवांस का हेड टू हेड में भी तीन विकेट थे। मैंने आपको अभी भी रिकॉर्ड बताया था हेड टू हेड का, जिसके अंदर ब्राड इवांस के तीन विकेट थे, जो अभी वार्म अप मैच का रिकॉर्ड था, तो यहाँ पे ब्राड इवांस को मौका दे सकते हैं। एक ही पॉसिबल चेंज हो सकता है। दूसरी चीज आपको सेफ ऑप्शन बिल्कुल पता है, रिचर्ड इंगारवा सेफ है, टेंडाई चटारा खेलेगा तो सेफ है। उसके बाद यहाँ पे Sikandar Raza सेफ है, Sean Williams सेफ है, क्रैग इरवाइन सेफ है, ये पांच प्लेयर सेफ है। उसके बाद यहाँ पे जो लोड गम्बाई ओपनिंग करने आएगा और विकेट कीपिंग भी करनी चाहिए तो सेफ निकल के आ सकता है छठा प्लेयर ये।
जीएल के अंदर सिंपल सी बात है, एक तो ब्राड इवांस अगर खेले तो डिफरेंशियल प्लेयर निकल के आ सकता है, दूसरा डिफरेंशियल प्लेयर यहाँ पे रियान बुल निकल के आ सकता है। रियान बुल यहाँ पे right arm leg break spin bowling भी कर लेता है, लास्ट मैच में एक विकेट भी निकाला था। एक चीज और बता दूं कि जो रियान बुल है ना वो इस ग्राउंड के ऊपर इफेक्टिव इसलिए रह सकता है क्योंकि इस ग्राउंड के ऊपर हसरंगा ने चार मैचों के अंदर अगर आप बात करो तो ऑलमोस्ट यहाँ पे अट्ठारह विकेट लिए और एक प्लेयर है स्कॉटलैंड का क्रिस ग्रीव, वो भी लेग ब्रेक स्पिनर, उसने भी विकेट निकाले। तो ये लेग ब्रेक स्पिनर है, इसको थोड़ा सा डिफरेंशियल आप मान के चल सकते हो। बाकी Blessing Muzarabani के लिए तो डिफरेंशियल है, और अगर Zimbabwe की टीम पहले बॉलिंग करे तो वेलिंगटन मसाकज़दा भी डिफरेंशियल निकल के आ सकता है। बाकी ये प्लेइंग इलेवन रह सकती है Zimbabwe की। अगर हम बात करें यहाँ पे Oman की तरफ से, देखो दोस्तों Oman की तरफ से कश्यप प्रजापति और जतिंदर सिंह ओपनर, तीन नंबर पे आकिब इलियास, ये तीन प्लेयर टॉप ऑर्डर के। और मिडिल ऑर्डर की बात करें तो जिशान मकसूद, मोहम्मद नदीम, शोएब खान, अयान खान और नसीम खुशी जो कि इनके विकेट कीपर है। और बॉलिंग की बात करें तो बिलाल खान, फयाज फयाज भट्ट, जे ओडेरा, उसके बाद अगर हम बात करें तो अयान खान, उसके बाद अगर हम बात करें तो जिशान मकसूद, उसके बाद आकिब इलियास है और उसके बाद कभी कभार कुछ और की बॉलिंग मोहम्मद नदीम भी करने आ जाते हैं। अब सबसे पहले इनका बॉलिंग सिनेरियो दिखा देता हूं लास्ट मैच का। लास्ट मैच में Oman की टीम ने पहले बॉलिंग की थी तो बिलाल खान और फयाज भट्ट ने दस दस ओवर की बॉलिंग की थी, यानी दो ये दोनों इनके मेन बॉलर है। उसके बाद अगर हम बात करें तो जिशान मकसूद इनके कप्तान, उन्होंने नौ ओवर की बॉलिंग की थी। उसके बाद एक आधी प्लेयर की और बात करें तो जे ओडेरा ने पांच ओवर की बॉलिंग की थी, मोहम्मद नदीम ने छह ओवर की बॉलिंग की थी, अयान खान ने छह ओवर की बॉलिंग की थी और आकिब इलियास ने चार ओवर की बॉलिंग की थी। तो इनका थोड़ा बॉलिंग सिनेरियो हमें देखने को मिलता है। अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करे ना तो फयाज भट्ट और बिलाल खान दो मेन बॉलर इनकी तरफ से निकल के आ सकते हैं। अगर इनकी टीम पहले बैटिंग करेगी उस केस के अंदर ये डिसाइडिंग फैक्टर रहेगा कि इनकी टीम कितना स्कोर खड़ा करती है। अगर इनकी टीम लो स्कोर पे आउट हो जाती है तो क्या पता इनको विकेट भी ना मिले। हालांकि इनकी टीम एक प्लेयर को मौका दे सकती है, उस प्लेयर का नाम है समय श्रीवास्तवा। ये है right arm leg break spinner. इस ग्राउंड का मैंने आपको भी बताया कि लेग ब्रेक स्पिनर थोड़ा डिफरेंशियल निकल के आते हैं, तो समय श्रीवास्तवा को मौका दे सकते हो। रिसेंट फॉर्म भी आज काफी अच्छी है, मैं आपको आगे बताऊं। अब देखो दोस्तों हम जल्दी जल्दी सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड देख लेते हैं। क्लाइव मटांडे है, देखो दोस्तों इस प्लेयर को शायद खेलने का मौका नहीं मिला है Zimbabwe की तरफ से, अगर खेलेगा तो बैटिंग बहुत नीचे करने आता है। जो लोड गम्बाई ओपनिंग करने आते हैं, लास्ट मैच में अठहत्तर रन बनाए थे, उससे पहले पच्चीस, चालीस, छब्बीस ठीक ठाक फॉर्म में चल रहे हैं और विकेट कीपिंग भी कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। उसके बाद एम नसीम खुशी है, बहुत नीचे बैटिंग करने आते हैं Oman की तरफ से, लास्ट मैच में सेवेंटी नाइन रन बनाए थे, उससे पहले बैटिंग नहीं आई थी और सूरज कुमार को खेलने का मौका नहीं मिला। अब यहाँ पे एक ही प्लेयर सेफ है, जोएलोड गम्बाई। अगर बैटिंग की बात करें तो हमारे पास वेस्ले मदवीरे है, लास्ट मैच में बैटिंग करने का मौका नहीं मिला था और उससे पहले भी कोई खास परफॉर्मेंस है नहीं, लेकिन कभी कभार तीन नंबर बैटिंग करने आ जाते हैं और बॉलिंग भी कर लेते हैं, तो जीएल के अंदर डिफरेंशियल प्लेयर आप मान के चल सकते हो इस प्लेयर को। उसके बाद अगर हम बात करें तो क्रैक इरवाइन लास्ट वाला मैच नहीं खेले थे, उससे पहले सैंतालीस, पचास, एक सौ इक्कीस रन कमाल की फॉर्म में ओपनिंग करने आएंगे। इनोसेंट काइया ने लास्ट मैच में ओपनिंग की थी, बत्तीस रन बनाए थे।
लेकिन अगर क्रैग इरवाइन खेलेंगे तो शायद इनोसेंट काइया को ओपनिंग करने का मौका ना मिले। उसके बाद टीम मुरुमानी ने लास्ट मैच में अठारह रन बनाए थे। उसके बाद अगर हम Oman की तरफ से बात करें तो कश्यप कुमार प्रजापति ओपनिंग करने आएंगे, बारह एक छह बेहतर, कोई खास परफॉर्मेंस है नहीं, एक मैच में बेहतर रन है। शोएब खान की बात करें तो छत्तीस जीरो इक्यावन उन्नीस ठीक ठाक ही फॉर्म है, ज्यादा अच्छी फॉर्म नहीं है। जितेंद्र सिंह की बात करें ओपनिंग करने आएंगे, चौदह इक्कीस दो एक, कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है। उसके बाद एस गोद को खेलने का मौका नहीं मिल रहा। अगर यहाँ से आप सेफ जाओ ना तो क्रैग इरवाइन तो एक बिल्कुल सेफ ऑप्शन है। उसके बाद अगर आप चाहो तो आप इनोसेंट काइया को मौका दे सकते हो, या फिर यहाँ पे आप शोएब खान और कश्यप कुमार प्रजापति में से किसी एक को मौका दे सकते हो, वो आपकी पर्सनल चॉइस रहेगी। अब अगर हम यहाँ बात करें ऑलराउंडर के बारे में, तो हमारे पास Zimbabwe की तरफ से Sikandar Raza right handed batsman off break bowler, चार नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं। अड़सठ रन दो विकेट, एक सौ दो रन चार विकेट, अड़तालीस रन दो विकेट, काफी अच्छी फॉर्म है। Sean Williams की बात करें तीन नंबर बैटिंग करने आते हैं, लेफ्ट हैंडेड batsman है, तेईस रन इक्यानवे रन एक सौ दो रन एक सौ चौहत्तर रन, आउटस्टैंडिंग फॉर्म में चल रहा है। रियान बुल की बात करें पांच नंबर बैटिंग करने आते हैं, पचास सोलह सैंतालीस रन और एक विकेट। अब देखो दोस्तों रियान बुल की एक खास बात यह कि ये लेग ब्रेक स्पिनर है, तो यहाँ पे इस ग्राउंड पे बॉलिंग करेगा तो डिफरेंशियल रह सकता है। वहीं अगर Oman की तरफ से बात करें तो Ayan Khan left hand batsman, left arm orthodox spinner, तीस रन जीरो विकेट, इकतालीस रन जीरो विकेट, इकतालीस रन एक विकेट, इक्कीस रन एक विकेट, बैटिंग बॉलिंग दोनों से परफॉर्मेंस दे रहा है। आकिब इलियास की बात करें तीन नंबर बैटिंग करने आते हैं, एक राइट आर्म ओवर एक बॉलिंग भी कर लेते हैं, इकतीस रन जीरो विकेट, छह रन नो बॉलिंग, तिरपन रन एक विकेट, बावन रन नो बॉलिंग। उसके बाद ज़ीशान मकसूद की बात करें लेफ्ट हैंडेड batsman है, अगर रिसेंट फॉर्म की बात करें तो आठ रन जीरो विकेट, एक रन जीरो विकेट, एक रन जीरो विकेट, उनसठ रन एक विकेट, ठीक ही परफॉर्मेंस है, ज्यादा अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है यहाँ पे ज़ीशान मकसूद का। उसके बाद इनके पास है Mohammad Nadeem, right handed batsman, right arm medium bowling कर लेते हैं, अभी तक विकेट नहीं मिला, चार पांच ओवर की बॉलिंग करने आते हैं, रन बनाए अट्ठारह, पचास, छियालीस और जीरो लास्ट के चार मैचों के अंदर। यहाँ पे सिंपल है, Sikandar Raza, Sean Williams, Ryan Burl तीनों अच्छे ऑप्शन है। आप चाहो तो रियान बुल्स पे रिस्क भी ले सकते हो और टीम में भी रख सकते हो, और रजा और Sean Williams तो कैप्टन वाइस कैप्टनसी की भी अच्छी दावेदार है। वहीं अगर हम बात करें Oman की तरफ से तो अयान खान है, आकिब इलियास है, दोनों सेफ ऑप्शन है। तीसरा आप ज़ीशान मकसूद और यहाँ पे मोहम्मद नदीम में से किसी एक को मौका दे सकते हो। अब यहाँ पे सिंपल बॉलिंग की बात करें, Blessing Muzarabani right arm fast medium pacer है, लास्ट वाला मैच नहीं खेला था, ये वाला मैच खेलेगा तो इंपॉर्टेंट रह, रह सकता है क्योंकि बॉलिंग करेगा, विकेट निकाल सकता है। Richard Ngarava left arm fast medium pacer, दो विकेट, दो विकेट, चार विकेट, दो विकेट, हर मैच में विकेट निकाला है। Tendai Chatara right arm fast medium pacer, last वाला मैच नहीं खेला था, उससे पहले वेस्ट इंडीज के खिलाफ एक मैच में तीन विकेट लिए थे। उसके बाद Brad Evans right arm fast medium pacer, last match में एक wicket, Luke Jongwe right arm fast medium pacer, last match में एक विकेट। उसके बाद अगर हम बात करें Oman की तरफ से तो Bilal Khan left arm fast medium pacer है, अब तक चार मैच खेले, एक मैच में Oman की टीम ने पहले बैटिंग की थी, उस मैच में विकेट नहीं निकाल पाए थे। उसके अलावा पांच विकेट, दो विकेट, दो विकेट।
Fayaz Butt right arm fast medium pacer, चार में से तीन मैचों में विकेट निकाले हैं, दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट, एक मैच में विकेट नहीं मिला था जिसके अंदर Oman ने पहले बैटिंग की थी। जय ओडेरा ऑफ ब्रेक बॉलर, चार में से तीन मैचों में विकेट निकाले हैं, एक मैच में इस प्लेयर ने विकेट नहीं निकाला था जिसके अंदर Oman ने पहले बैटिंग की थी। उसके बाद समय श्रीवास्तव को अगर खेलने का मौका मिलता है तो लेग ब्रेक स्पिनर है, रिसेंट फॉर्म दिखा देता हूं आपको, जीरो विकेट, दो विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, पांच विकेट, ग्रैंड लीग का मोस्ट इंपोर्टेंट प्लेयर भी निकल के आ सकता है। तो ये कुछ हमें बॉलिंग का सिनेरियो देखने को मिलता है दोनों टीमों का। अब देखो दोस्तों हमने सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड देख लिया, अब हम टीम बनाते हैं। सबसे पहले हम एक स्मॉल लीग की टीम बनाएंगे और उसके बाद हम दो ग्रैंड लीग की रिस्क वाली टीम बनाएंगे। सबसे पहले हम ऑलराउंडर सेक्शन से स्टार्ट करते हैं। हमने यहाँ पे लिया Sikandar Raza, off break bowler है, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा। Sean Williams काफी अच्छी फॉर्म में चल रहा है, दूसरा प्लेयर Zimbabwe की तरफ से हमने लिया। उसके बाद हमने लिया अयान खान को, किसकी तरफ से, Oman की तरफ से। उसके बाद देखो दोस्तों हमने यहाँ पे ले लिया आकिब इलियास को Oman की तरफ से। स्टार्टिंग में हमने ये चार प्लेयर चूज कर लिए। अब अगर हम बैटिंग की बात करें तो हमने यहाँ पे लिया क्रैग इरवाइन Zimbabwe की तरफ से, इस मैच में खेलना भी चाहिए क्योंकि ये इंपॉर्टेंट मैच है, उनका कप्तान भी है। उसके बाद देखो दोस्तों बैटिंग में मेरे को कोई और ऐसा प्लेयर सेफ दिख नहीं रहा है तो अभी के लिए हम बैटिंग को थोड़ा स्किप करते हैं। उसके बाद बॉलिंग की अगर हम बात करें तो बॉलिंग में देखो दोस्तों मैंने लिया बिलाल खान को, रिचर्ड इंगारवा को, फयाज भट्ट को, यानी देखो दोस्तों यहाँ पे मैंने तीनों ऊपर के बॉलर ले लिए। बिलाल खान और फयाज भट्ट ने हर मैच में विकेट निकाले, रिचर्ड इंगारवा ने हर मैच में विकेट निकाले हैं। उसके बाद अगर हम बात करें तो उसके बाद देखो दोस्तों हमारे पास यहाँ पे ब्राड इवांस ऑप्शन है, ये खेलेगा तो मैं इसको लूंगा। अगर ब्राड इवांस ना खेले और टेंडाई चटारा खेले तो मैं उसको लेने वाला हूँ। अभी के लिए मैं टेंडाई चटारा को लेके चल रहा हूँ, बाकी अगर ब्राड इवांस खेलेगा तो उसको लूंगा, और अगर ब्राड इवांस और टेंडाई चटारा दोनों खेलेंगे फिर मैं दोनों को ले सकता हूँ। उसके बाद विकेट कीपर में जाते हैं, जोएल गम्बाई ने लास्ट मैच में अच्छा परफॉर्मेंस दिया था, ये सेफ ऑप्शन है, यानी ये टीम होगी हमारी दस प्लेयरों की टीम। उसके बाद हमें एक बैट्समैन या एक बॉलर आप अपनी इच्छा से चूज कर सकते हो। अगर आपको बिल्कुल सेफ जाना हो तो फिर यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, फिर यहाँ पे आप बॉलिंग के अंदर टेंडाई चटारा और यहाँ पे ब्राड इवांस दोनों को ले सकते हो। मान लेते हैं ब्राड इवांस टेंडाई चटारा ना खेले, उनमें से कोई एक ही खेले, उस केस में उस केस के अंदर आप Blessing Muzarabani को भी ले सकते हो। इस टाइप की टीम बन जाएगी। अभी के लिए मान के चल रहा हूँ कि ब्राड इवांस और टेंडाई चटारा दोनों खेलने चाहिए, तो मैं दोनों को ले रहा हूँ। और कैप्टन मैंने किसको बनाया यहाँ पे, कैप्टन से अपना सिंपल है Sikandar Raza captain, vice captain Sean Williams को बनाया। हालांकि क्रैग इरवाइन भी एक ऑप्शन निकल के आ सकता है। तो ये हमारी सबसे पहले बनेगी एक सेफ सी टीम जो कि मैक्सिमम लोग बनाएंगे। अब इस टीम में अगर आप एक एक दो दो चेंज करना चाहो ना तो आप सिंपल चेंज कर सकते हो। जैसे अगर Zimbabwe की टीम पहले मान लेते हैं बॉलिंग करती है तो उस केस के अंदर आप वेलिंगटन मसाकज़दा को मौका दे सकते हो, इसको बॉलिंग का चांस मिल सकता है। तो ये एक दो दो चेंज आप यहाँ पे कर सकते हो। अब देखो दोस्तों सेफ टीम बन गई।
अब हम एक ग्रैंड लीग की टीम बनाते हैं। ग्रैंड लीग की टीम में बिल्कुल सिंपल चूज करेंगे हम। सबसे पहले Sikandar Raza, Sean Williams, Ayan Khan, Aqib Ilyas, चारों सेफ ऑप्शन चूज कर लिए। उसके बाद एक डिफरेंशियल प्लेयर लिया Ryan Burl, right arm leg break bowling कर सकता है तो थोड़ा डिफरेंशियल निकल के आ सकता है। उसके बाद बैटिंग की अगर हम बात करें तो यहाँ पे मैंने लिया वेस्ले मदवीरे को, थोड़ा सा डिफरेंशियल अप्रोच अपनाते हुए क्रैग इरवाइन की जगह वेस्ले मदवीरे को लिया। और बॉलिंग की अगर हम बात करें तो बिलाल खान, रिचर्ड इंगारवा, फैजान भट्ट और उसके बाद मैंने लिया ब्राड इवांस को। और उसके बाद देखो दोस्तों यहाँ पे विकेट कीपर सेक्शन में वैसे तो हमारे पास जोलोड गम्बाई सेफ ऑप्शन है, उसके साथ जा सकते हो, रिस्क लो तो यहाँ पे नदीम खुशी के साथ जा सकते हो, लेकिन मैं जोलोड गम्बाई के साथ ही जा रहा हूँ। ये एक हमारी बन गई ग्रैंड लीग की टीम। इसके अंदर एक पॉसिबल हो सकता है कि कैप्टन तो मैंने Sikandar Raza को बना दिया, लेकिन वाइस कैप्टन मैं सोच रहा हूँ या तो मैं अयान खान को बना दूं या आकिब इलियास को बना दूं। अभी के लिए मैं यहाँ पे आकिब इलियास को वाइस कैप्टन बना के थोड़ा रिस्क ले रहा हूँ, या फिर अगर आप चाहो तो आप अयान खान को भी वाइस कैप्टन बना सकते हो। ये एक टीम होगी, थोड़ी रिस्की टीम है वैसे कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के मामले में, क्योंकि इस टाइप का कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी कॉम्बो कम बंदे बनाएंगे। लेकिन मैं आपको बता दूं Sikandar Raza, Sean Williams, उसके बाद अयान खान और आकिब इलियास, ये चारों। और उसके बाद अगर हम बात करें तो एक प्लेयर और है टॉप ऑर्डर का, क्रैग इरवाइन। हालांकि मैंने यहाँ पे क्रैग इरवाइन को ड्रॉप करने का रिस्क लिया है, वो भी एक कैप्टनसी का अच्छा दावेदार रह सकता है। अब देखो दोस्तों मैं एक ग्रैंड लीग की टीम ये मान के बनाते हैं कि Zimbabwe की टीम इस मैच के अंदर पहले बॉलिंग करे और Zimbabwe की टीम 10 विकेट से मैच जीत जाए। नहीं, थोड़ा रिस्क लिया हमने अल्टीमेट की, Zimbabwe 10 विकेट से मैच जीत जाए। यहाँ पे मैंने क्या लिया, Sikandar Raza लिया, उसके बाद अयान खान, उसके बाद आकिब इलियास को लिया, ऑलराउंडर की बात कर रहा हूँ, रेयान बुल को लिया, जेसान मसूद को लिया और मोहम्मद नदीम को लिया। उसके बाद बॉलिंग के अंदर मैंने रिचर्ड इंगारवा को लिया, टेंडाई चटारा को लिया और ब्राड इवेंस को लिया। अगर ब्रैड इवेंस की जगह Blessing Muzarabani के लिए तो उसको ले लेना, और अगर थोड़ा बहुत रिस्क लो यहाँ पे वेलिंगटन मसाकसदा को भी ले सकते हो, लेकिन मैंने अभी ब्रैड इवेंस को लिया। उसके बाद बैटिंग में क्रैग इरवाइन को लिया और विकेट कीपर में जोयलोड गम्बाई को लिया। ये मेरी कुछ ऐसी टीम बन गई। अब देखो दोस्तों इस टीम के अंदर अगर आप चाहो तो रियान बुल या फिर मोहम्मद नदीम में से किसी एक को उड़ा के मान लेते हैं आप मोहम्मद नदीम में रिस्क लेके यहाँ पे Sean Williams को मौका दे सकते हो, काफी अच्छा प्लेयर है। लेकिन मैंने थोड़ा सा रिस्क लिया है, एक सिंपल सा, मैंने यहाँ पे मोहम्मद नदीम को रखा है। इस टाइप की टीम में कैप्टनसी की बात करें तो कैप्टन Sikandar Raza सेफ है, थोड़ा रिस्क लो तो यहाँ पे रिचर्ड इंगारवा या ब्राड इवांस में से या टेंडाई चटारा में से किसी को बना सकते हो। वाइस कैप्टनसी की बात करें तो क्रैग इरवाइन को मौका दिया जा सकता है इस टाइप की टीम के अंदर। बाकी देखो दोस्तों Sean Williams पे रिस्क लिया, एक ही टीम के अंदर रिस्क लूंगा, ज्यादा टीमों के अंदर रिस्क नहीं लूंगा। आप चाहो तो आप यहाँ पे डायरेक्ट मोहम्मद नदीम को उड़ा के Sean Williams को ले सकते हो। मोहम्मद नदीम का सिलेक्शन छह परसेंट है, Sean Williams का अठानवे परसेंट है। मैं सिर्फ एक ही प्लेयर के ऊपर रिस्क ले रहा हूँ इसके ऊपर। एक चीज और, अगर आप यहाँ पे रियान बुल पे रिस्क लेना चाहो ना, मैंने यहाँ पे रियान बुल को बॉलिंग के लिए लिया है क्योंकि लेग ब्रेक स्पिनर मैं उम्मीद कर रहा हूँ एक दौर की बॉलिंग करने आ जाए। अगर आप रियान बुल पे रिस्क लो तो डायरेक्ट वेलिंगटन मसाकसदा को मौका देके कुछ ऐसा स्ट्रक्चर भी बना सकते हो। देखो दोस्तों ये थी मेरी तरफ से Zimbabwe vs Oman के बीच होने वाले ICC world cup qualifier match की Dream11 team और Dream11 Prediction.
उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी। अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।